आज हम सीखेंगे पूर्णांक घातांकों वाली संख्याएँ। पिछली कक्षा में हमने बड़ी संख्याओं को आसान रूप में लिखने के लिए घातांकीय रूप यानी एक्सपोनेंशियल फॉर्म का प्रयोग करना सीखा। क्या आपको याद है? चलिए इसका पुनः अवलोकन करें। अगर संख्या a को स्वयं से m बार गुणा करने पर संख्या b प्राप्त होती है तो हम संख्या b को घातांकीय रूप में इस प्रकार व्यक्त करते हैं और इसे पढ़ते हैं a के ऊपर घात m। हम संख्या a को आधार यानी बेस और संख्या m को संख्या a का घातांक यानी एक्सपोनेंट कहते हैं। जैसे हमें संख्या 128 संख्या 2 का स्वयं से सात बार गुणन करने पर प्राप्त होती है, इसलिए हम 128 को 2 के ऊपर घात 7 के रूप में व्यक्त करते हैं। इसमें दो आधार है और सात घातांक है। पिछली कक्षा में हमने संख्या के मानक रूप यानी स्टैंडर्ड फॉर्म के बारे में भी जाना। आपको यह जरूर याद होगा कि अगर हम किसी संख्या n को m गुणा दस के ऊपर घात p इस रूप में व्यक्त करते हैं, जहां m एक दशमलव शून्य या इससे अधिक लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है और p एक पूर्णांक है, तो संख्या का यह रूप उसका मानक रूप कहलाता है। मानक रूप किसी भी संख्या को संक्षिप्त रूप में लिखने में सहायक होता है। जैसे प्रकाश की चाल यानी स्पीड लगभग इतनी है, जिसे हम मानक रूप में तीन दशमलव शून्य गुना दस के ऊपर घात आठ मीटर प्रति सेकंड से दर्शाते हैं। हम बत्तीस को दो के ऊपर घात पाँच के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। यहाँ दो आधार है और पांच घातांक है। अगर हम बत्तीस को आधार दो से विभाजित करें तो हमें संख्या सोलह प्राप्त होगी, जिसे हम दो के ऊपर घात चार से दर्शाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, संख्या को एक बार दो से विभाजित करने पर घातांक एक से कम हुआ है। इसी तरह अगर हम सोलह को दो से विभाजित करेंगे तो हमें संख्या आठ प्राप्त होगी, जिसका घातांकीय रूप है दो के ऊपर घात तीन। यहाँ भी आप देख सकते हैं कि घातांक एक से कम हुआ है। इसी तरह अगर हम प्राप्त संख्याओं को दो से विभाजित करते जाएंगे तो दूसरी तरफ हमें घातांकों को एक से कम करते जाना होगा। इससे हमें यह पैटर्न प्राप्त होगा। अब अगर हम एक को दो से विभाजित करेंगे तो फिर से हमें शून्य में से एक घटाना होगा, जिसका परिणाम होगा ऋण एक, यानी कि एक बटे दो बराबर दो के ऊपर घात ऋण एक। अगर हम इस संख्या को दो से विभाजित करते हैं तो हमें प्राप्त होगी संख्या एक बटे दो गुणा दो बराबर एक बटे चार।
चूँकि हमने दो से विभाजित किया है, इसलिए हम घातांक एक से कम करेंगे, यानी कि ऋण एक ऋण एक बराबर ऋण दो। इस तरह से एक बटे चार बराबर दो के ऊपर घात ऋण दो। क्या आप बता सकते हैं कि इस पैटर्न में अगला चरण क्या होगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ हम फिर से दो से विभाजित करेंगे और घातांक फिर से एक से घटाएँगे, जिससे हमें प्राप्त होगा एक बटे आठ बराबर दो के ऊपर घात ऋण तीन। इस तरह पैटर्न को आगे बढ़ाते हुए हमें प्राप्त होंगी संख्या एक बटे सोलह बराबर दो के ऊपर घात ऋण चार, एक बटे बत्तीस बराबर दो के ऊपर घात ऋण पांच इत्यादि। जैसा कि आप देख सकते हैं, घातांक धनात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है और साथ ही साथ ऋणात्मक भी हो सकता है, यानी कि संख्याओं का घातांक एक पूर्णांक हो सकता है। पूर्णांक घातांकों के उपयोग से हम बहुत बड़ी संख्याओं के साथ साथ बहुत छोटी संख्याओं को भी घातांकीय रूप में व्यक्त कर सकते हैं। जैसे धूल के एक छोटे से कण का द्रव्यमान इतने किलोग्राम होता है। दशमलव बिंदु को 10 स्थान दाईं ओर सरकाकर हम इसे सात दशमलव पाँच तीन गुणा दस के ऊपर घात ऋण दस इस आसान रूप में व्यक्त कर सकते हैं। क्या आपको याद है कि संख्या a और संख्या एक बटे ए का गुणनफल एक आता है, इसलिए हम a और एक बटे ए को एक दूसरे का गुणात्मक प्रतिलोम यानी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कहते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम संख्या 32 और एक बटे बत्तीस की बात करें तो इनका गुणनफल यानी प्रोडक्ट एक आता है, इसलिए ये एक दूसरे के गुणात्मक प्रतिलोम हैं। अब जैसा कि आप जान गए हैं, हम 32 को 2 के ऊपर घात 5 और एक बटे बत्तीस को 2 के ऊपर घात ऋण पाँच इस प्रकार लिख सकते हैं। इसी के साथ हम 2 के ऊपर घात 5 और 2 के ऊपर घात ऋण पाँच को भी एक दूसरे का गुणात्मक प्रतिलोम कह सकते हैं। इस समझ के साथ हम संख्या 2 के ऊपर घात 5 को एक बटे दो के ऊपर घात ऋण पाँच और संख्या 2 के ऊपर घात ऋण पाँच को एक बटे दो के ऊपर घात पाँच के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। व्यापक रूप में किसी भी संख्या a के ऊपर घात m को एक बटे ए के ऊपर घात ऋण m और संख्या a के ऊपर घात ऋण m को एक बटे ए के ऊपर घात m के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। घातांक की समझ हमें संख्या का विस्तारित रूप यानी एक्सपैंडेड फॉर्म लिखने में सहायता करती है। जैसे अगर हमें दो हज़ार तीन सौ पैंसठ नौ आठ पाँच का विस्तारित रूप लिखना होगा तो यह हम निम्न प्रकार से कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ इस सारणी में हमने अंकों को उनके उचित स्थान पर दर्शाया है। स्थानों के आधार पर हम इस संख्या का विस्तार निम्न प्रकार से कर सकते हैं। दो हज़ार तीन सौ पैंसठ दशमलव नौ आठ पाँच बराबर दो गुणा हजार धन तीन गुणा सौ धन छह गुणा दस धन पाँच गुणा एक धन नौ गुणा एक बटे दस धन आठ गुणा एक बटे सौ धन पाँच गुणा एक बटे हजार। यहाँ हम सौ को दस के ऊपर घात दो और हजार को दस के ऊपर घात तीन लिख सकते हैं। गुणात्मक प्रतिलोम की समझ से हम एक बटे दस को दस के ऊपर घात ऋण एक, एक बटे दस के ऊपर घात दो को दस के ऊपर घात ऋण दो और एक बटे दस के ऊपर घात तीन को दस के ऊपर घात ऋण तीन लिख सकते हैं। इसलिए हम दी संख्या का विस्तारित रूप इस प्रकार लिख सकते हैं। तो आज हमने सीखा पूर्णांक घातांकों वाली संख्याएँ। अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण देखेंगे।